नमस्कार, rajesh sir classes में आपका स्वागत है। Science class 10 chapter 12 विद्युत। इस वीडियो में आपको चैप्टर 12 के अंदर के प्रश्नों का उत्तर प्राप्त होगा, जिसमें पेज संख्या 222 के तीन प्रश्न, 224 के तीन प्रश्न और 232 के पाँच प्रश्न हैं। बाकी पेज संख्या 237, 240, 242, 245 के प्रश्नों का वीडियो आने वाले दिनों में अपलोड होगा। तो देखिए पेज संख्या 222 पर स्थित पहला प्रश्न, विद्युत परिपथ का क्या अर्थ है? तो इस प्रश्न का आंसर आपके सामने। विद्युत परिपथ विभिन्न प्रकार के विद्युत उपकरणों जैसे विद्युत सेल, कुंजी, अमीटर, वोल्ट मीटर, बल्ब, मोटर आदि का ऐसा संयोजन होता है जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करके विद्युत ऊर्जा का उपयोग किया जाता है। विद्युत परिपथ विभिन्न प्रकार के विद्युत उपकरणों जैसे विद्युत सेल या बैटरी, कुंजी, अमीटर, वोल्ट मीटर, बल्ब, मोटर आदि का ऐसा संयोजन होता है जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित करके विद्युत ऊर्जा का उपयोग किया जाता है। विद्युत परिपथ का किरण आरेख आपके सामने है। यहाँ पर देख रहे हैं, ये है विद्युत सेल, ये है बल्ब, ये है अमीटर, ये है कुंजी, जिससे विद्युत धारा के प्रवाह को बंद या चालू किया जा सकता है। इससे विद्युत धारा का मापन किया जा सकता है। अब देखिए अगले प्रश्न का उत्तर। दूसरा प्रश्न है, विद्युत धारा के मात्रक की परिभाषा लिखिए। तो सबसे पहले जानते हैं कि विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है। विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है। अब हमें एम्पियर की परिभाषा लिखनी है, तो देखिए एम्पियर की परिभाषा क्या है। यदि किसी विद्युत परिपथ में एक सेकंड में एक कूलाम आवेश का प्रवाह होता है तो परिपथ में बहने वाली धारा एक एम्पियर होती है। यदि किसी विद्युत परिपथ में एक सेकेंड में एक कूलाम आवेश का प्रवाह होता है तो परिपथ में बहने वाली धारा एक एम्पियर होती है। अब देखिए अगले प्रश्न का उत्तर। तीसरा प्रश्न, एक कूलाम आवेश की रचना करने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या परिकलित कीजिए। तो देखिए इस प्रश्न का हल, एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश कितना होता है? एक दशमलव छः गुणे दस घाते ऋण उन्नीस कूलाम ये होता है। एक इलेक्ट्रॉन पर आवेश एक दशमलव छः गुणे दस घाते ऋण उन्नीस कूलाम। चूंकि एक दशमलव छः गुणे दस घाते ऋण उन्नीस कूलाम आवेश की रचना करने, कुलाम आवेश की रचना करने वाले करने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है? एक है। इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है? एक है। इसलिए इसलिए एक कुलाम, क्योंकि यह एक दशमलव छः गुणे दस घात ऋण उन्नीस कुलाम, अब हमें एक कुलाम का निकालना है, तो एक कुलाम आवेश की रचना करने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या करेंगे, इसका एक में भाग दे देंगे, तो one divided by one point six into ten power minus उन्नीस, और ये सरल करेंगे तो हम इसको लिख सकते हैं दस का गुणा कर देंगे, दस एक में तो दस हो जाएगा और नीचे कितना हो जाएगा सोलह, दशमलव हट जाएगा, और ये जब ऊपर जाएगा तो दस घाते धन उन्नीस हो जाएगा। अब यदि हम इसको डिवाइड करें दस को सोलह से तो हमें प्राप्त होगा point zero point six two five into ten power minus उन्नीस, और एक दस का इसमें गुणा कर दें, क्योंकि यहाँ दस उन्नीस बार है, एक दस का इसमें गुणा कर देंगे तो छः दशमलव दो पाँच गुणे दस घाते अट्ठारह। यानी कहने का अर्थ है कि एक कुलाम आवेश की रचना करने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी, छः दशमलव दो पाँच गुणे दस घाते अट्ठारह। अब देखिए अगला प्रश्न, पेज संख्या 224 पर स्थित पहला प्रश्न, उस युक्ति का नाम लिखिए जो किसी चालक के सिरों पर विभवांतर बनाए रखने में सहायता करती है, तो वह युक्ति है विद्युत सेल। क्या है? विद्युत सेल है। अब अगला प्रश्न है, यह कहने का क्या तात्पर्य है कि दो बिंदुओं के बीच विभवांतर एक वोल्ट है। तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर जो कि आपके सामने है, दो बिंदुओं के बीच विभवांतर एक वोल्ट है के कहने का तात्पर्य है कि एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक एक कुलाम आवेश ले जाने में एक जूल कार्य करना पड़ेगा। दो बिंदुओं के बीच विभवांतर एक वोल्ट है के कहने का तात्पर्य है कि एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक एक कुलाम आवेश ले जाने में किया गया कार्य क्या होगा, एक जूल होगा। अब देखिए इसी में तीसरा प्रश्न, सिक्स वोल्ट बैटरी से गुजरने वाले हर एक कुलाम को कितनी ऊर्जा दी जाती है? सिक्स वोल्ट बैटरी से गुजरने वाले हर एक कुलाम को कितनी ऊर्जा दी जाती है? तो यहाँ पर जो विभवांतर है V है, विभवांतर V कितना है? छः वोल्ट। और आवेश Q कितना है? एक कुलाम। कितना है? एक कुलाम है। अब हमें एक कुलाम को कितनी ऊर्जा दी जाती है इसकी गणना करनी है, यानी W एक प्रकार से किया गया कार्य की कर, गणना करनी है, वही ऊर्जा होती है। तो W बराबर हो जाएगा V into Q, और V का मान छः और इसका मान एक, यानी छः जूल। ये इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न पेज संख्या 232 पर स्थित पहला प्रश्न, किसी चालक का प्रतिरोध किन कारकों पर निर्भर करता है? तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर, किसी चालक का प्रतिरोध निम्न कारकों पर निर्भर करता है। पहला है चालक की लंबाई पर। पहला कारक क्या है? चालक की लंबाई पर। किसी चालक का प्रतिरोध उसकी लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है। किसी चालक का प्रतिरोध उसकी लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है। यदि किसी चालक का प्रतिरोध, यदि किसी चालक का प्रतिरोध आर और उसकी लंबाई एल हो तो आर अनुक्रमानुपाती या समानुपाती एल, यानी जैसे जैसे चालक तार की लंबाई बढ़ाते जाएंगे उसका प्रतिरोध बढ़ता जाएगा। अगला है चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर। किसी चालक का प्रतिरोध उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। किसी चालक का प्रतिरोध उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। जैसे मान लीजिए ये चालक तार है और इसको काट दीजिए तो इसका जो क्षेत्रफल होगा वही अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल होता है। यानी किसी चालक तार का जो प्रतिरोध होता है उसकी मोटाई के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी मोटाई यदि बढ़ती जाएगी तो उस चालक का प्रतिरोध घटता जाएगा। अब अगला है चालक के पदार्थ की प्रकृति पर, यानी भिन्न भिन्न चालकों का प्रतिरोध भिन्न भिन्न होता है। भिन्न भिन्न पदार्थों से बने चालकों का प्रतिरोध भिन्न भिन्न होता, अलग अलग होता है। यदि पदार्थ अलग हैं तो उसका प्रतिरोध भी अलग होगा। अब अगला प्रश्न, प्रश्न दो, समान पदार्थ के दो तारों में यदि एक पतला तथा दूसरा मोटा हो तो इनमें से किसमें विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित होगी जबकि उन्हें समान विद्युत स्रोत से संयोजित किया जाता है, क्यों? तो देखिए इस प्रश्न का उत्तर, मोटे तार में विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित होगी क्योंकि किसी चालक का प्रतिरोध उसके अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। मोटे तार में विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित होगी क्योंकि उसका प्रतिरोध कम होगा, क्योंकि वह मोटा है, और पतले तार का प्रतिरोध क्या होगा, अधिक होगा, इस कारण उसमें आसानी से धारा प्रवाहित नहीं होगी। अगला प्रश्न, प्रश्न तीन, मान लीजिए किसी वैद्युत अवयव के दो सिरों के बीच विभवांतर को उसके पूर्व के विभवांतर की तुलना में घटाकर आधा कर देने पर भी उसका प्रतिरोध नियत रहता है, तब उस अवयव से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा में क्या परिवर्तन होगा। तो देखिए इस प्रश्न का हल, माना वैद्युत अवयव के दो सिरों के बीच विभवांतर V, उसका प्रतिरोध R, उसमें प्रवाहित धारा I हो तो ओम के नियम से I बराबर V बटे आर। अब प्रश्न में कह रहा है कि विभवांतर उसके पूर्व के विभवांतर की तुलना में घटाकर आधा कर दिया जाए, यानी विभवांतर जो है, विभवांतर आधा कर दिया गया, विभवांतर आधा यानी आधा कर दिया गया। और क्या कह रहा है, उसका प्रतिरोध, जो प्रतिरोध आर है, प्रतिरोध क्या है, नियत, वो आर ही है। तब उस अवयव से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा में क्या परिवर्तन होगा। मान लीजिए विद्युत धारा क्या है, I dash है, तो V का मान यहाँ पर क्या है, V बटे टू हो जाएगा, और R क्या है, यहाँ पर प्रतिरोध R ही है, तो ये हो जाएगा, हम इसको लिख सकते हैं V बटे टू आर, या इसको हम लिख सकते हैं एक बटे V बटे आर। और ये क्या है, पहले ये पहला समीकरण मान लेते हैं, तो हम यहाँ से लिख सकते हैं एक बटे टू आई, यानी I dash जो होगा, यानी परिवर्तन करने के बाद जो धारा बहेगी वह पहले की धारा की तुलना में आधी होगी। जो प्रश्न चार, विद्युत टोस्टरों तथा विद्युत इस्त्रियों के तापन अवयव शुद्ध धातु के न बनाकर किसी मिश्र धातु के क्यों बनाए जाते हैं? विद्युत टोस्टर यानी ब्रेड को सेकने वाले तथा स्त्रियों के तापन, विद्युत स्त्रियों यानी प्रेस करने वाले, कपड़ों को प्रेस करने वाले अवयव शुद्ध धातु के न बनाकर किसी मिश्र धातु के क्यों बनाए जाते हैं? तो देखिए इसका उत्तर, विद्युत टोस्टरों तथा विद्युत स्त्रियों के तापन अवयव शुद्ध धातु के न बनाकर किसी मिश्र धातु के इसलिए बनाए जाते हैं क्योंकि मिश्र धातुओं की प्रतिरोधकता उनकी अवयवी धातुओं की अपेक्षा अधिक होती है। विद्युत टोस्टरों तथा विद्युत स्त्रियों के तापन अवयव जो तापन एलिमेंट होते हैं शुद्ध धातु के न बनाकर मिश्र धातु के बनाए जाते हैं क्योंकि मिश्र धातुओं की प्रतिरोधकता यानी प्रतिरोधक क्षमता अधिक होती है।
मिश्र धातुओं का उच्च ताप पर शीघ्रता से उपचयन नहीं होता है, यानी मिश्र धातुओं का उच्च ताप पर शीघ्रता से उपचयन यानी ऑक्सीजन से क्रिया करके वो उनका तपन नहीं होता है, वो गलते नहीं हैं, इस कारण मिश्र धातु के बनाए जाते हैं। अगला प्रश्न, प्रश्न पाँच, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तालिका बारह दशमलव दो में दिए गए आंकड़ों के आधार पर दीजिए। ए आयरन तथा मरकरी में कौन अच्छा विद्युत चालक है और बी कौन सा पदार्थ सर्वश्रेष्ठ चालक है। तो ये तालिका बारह दशमलव दो है। ये विभिन्न पदार्थ हैं और उनकी ये प्रतिरोधकता है जो कि ओम में है। तो जिस चालक की प्रतिरोधकता कम होगी वह विद्युत का अच्छा चालक होता है। तो यहाँ पर आयरन यहाँ है, इसकी प्रतिरोधकता मरकरी की अपेक्षा कम है, इस कारण आयरन क्या है, अच्छा विद्युत चालक है। कौन सा पदार्थ सर्वश्रेष्ठ चालक है? तो हम देख रहे हैं सिल्वर की प्रतिरोधकता सबसे कम है, इस कारण यह सर्वश्रेष्ठ चालक है। नमस्कार।